सो हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Physical Education Arena में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं फिजिकल एजुकेशन से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट कप्स और ट्रॉफी जो कि सन 2023 के और सन 2022 और 23 के सराउंडिंग ऑर्गेनाइज हुई हैं। ठीक है, ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ये Current Affairs में भी पूछे जा सकते हैं और बीच में भी आपके ये क्वेश्चंस पुटअप किए जा सकते हैं। तो आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइए और वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस देश ने रिकॉर्ड तेरहवां सुदीरमन कप को अपने नाम किया है? तो दोस्तों चारों ऑप्शन चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश में इसका जो सही जवाब होगा वो होगा हमारा चीन। ठीक है दोस्तों, तो जो तेरहवां सुदीरमन कप था वो चाइना जीता था, यानी कि चीन। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जैसा सुदीरमन कप बैडमिंटन का अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट है, यानी सुदीरमन के किस खेल से रिलेटेड है, वो बैडमिंटन से रिलेटेड है। चीन की राजधानी की बात करें तो वो बीजिंग है, चीन की मुद्रा रेनमिनबी है और शी जिनपिंग उसके राष्ट्रपति हैं। सेकंड क्वेश्चन अगर हम देखें तो हाल ही में कावा महिला चैलेंज कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा हमारा भारत, यानी कि इंडिया। यानी कावा महिला चैलेंज कप 2023 का खिताब भारत ने जीता है दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हाल ही में इटालियन ओपन 2023 किसने जीता है? इटालियन ओपन 2023 किसने जीता? तो ये जीता है दोस्तों डेनियल मेदवेदेव ने। डेनियल मेदवेदेव ने हाल ही में इटालियन 2023 ओपन जीता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सऊदी अरब में आयोजित संतोष ट्रॉफी 2023 किसने जीती? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तो इसका जो सही जवाब है ना दोस्तों वो है हमारा कर्नाटक। ठीक है, कर्नाटक ने 2023 में जो संतोष ट्रॉफी हुई, ठीक है, जो कि कहाँ हुई, सऊदी अरब में हुई, इसको जीता। ठीक, कर्नाटक चौवन साल बाद दोस्तों इस ट्रॉफी को जीत पाया, ध्यान रखना, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पुटअप हो सकता है। और इसका संस्करण अगर पूछ ले तो ये छिहत्तरवां संस्करण था। किस जगह पर, यानी आयोजन स्थल इसका क्या था, तो वो रियाद सऊदी अरब में इसका आयोजन किया गया था दोस्तों। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पेपर में आने की पूरी की पूरी प्रबल संभावना है। ठीक है दोस्तों, अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। क्रिकेट की प्रसिद्ध टूर्नामेंट ईरानी कप 2023 को किस टीम ने जीता? ईरानी कप 2023 को किस टीम ने जीता? तो दोस्तों इसको जीता रेस्ट ऑफ इंडिया नामक टीम ने। किसने? Rest of India. देखो इसमें से क्वेश्चन ये भी पुटअप हो सकता है दोस्तों कि ईरानी कप किस खेल से संबंधित है, तो ये हमारे क्रिकेट से संबंधित है। और टीम के नाम से भी पूछ सकता है रेस्ट ऑफ इंडिया किस खेल से संबंधित टीम है, तो वो क्रिकेट से संबंधित टीम कहलाती है। ठीक है दोस्तों, तो ईरानी कप 2023 किसने जीता? रेस्ट ऑफ इंडिया ने जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Miami F one grand prix किसने जीती है? तो Miami F one grand prix जो है वो मैक्स वर्स्टापन ने जीती है दोस्तों। किसने जीती है? मैक्स वर्स्टापन ने जीती है। ठीक है, मैक्स वर्स्टापन ने Miami F one grand prix जीती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा I S S F I S S F विश्व कप 2023 में 25 मीटर पिस्टल प्रतियोगिता में मनु भास्कर ने कौन सा पदक जीता है दोस्तों? तो मनु भास्कर ने रजत पदक जीता है दोस्तों। मनु भास्कर जो है वो इंडिया की हैं और 25 मीटर पिस्टल कंपटीशन से रिलेट करती हैं, उनसे संबंधित हैं। ठीक है, तो इन्होंने इस बार कौन सा पदक जीता? आईएसएसएफ विश्व कप में 2023 में रजत पदक जीता है दोस्तों। इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन और इसकी स्थापना जो हुई थी वो 1907 में हुई थी और इसके मुख्यालय की अगर हम बात करें तो म्यूनिख जर्मनी में है। ठीक है दोस्तों, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है, क्वेश्चन में पुटअप किया जा सकता है शूटिंग से संबंधित। ठीक है दोस्तों, अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अब, हाल ही में किस देश ने छठी बार महिला टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब जीता है? छठवीं बार दोस्तों, न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड एक ऐसी टीम है क्रिकेट की महिला की जो कि छठवीं बार महिला टी ट्वेंटी विश्व कप जीत चुकी है दोस्तों। ठीक है, तो न्यूजीलैंड ही इसका सही आंसर होगा। ठीक है, तो इस बार छठवीं बार महिला टी ट्वेंटी विश्व कप किसने जीता? न्यूजीलैंड ने जीता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित रणजी ट्रॉफी 2023 का अट्ठासी अट्ठासीवां संस्करण किसने जीता? एटी एट्थ जो संस्करण था इसका रणजी ट्रॉफी 2023 का, वो किसने जीता? तो दोस्तों ये जीता था हमारे सौराष्ट्र ने जीता है। किसने जीता है? सौराष्ट्र ने जीता है। ठीक है, तो रणजी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से संबंधित है। और 2023 का खिताब किसने जीता? सौराष्ट्र ने जीता है। सौराष्ट्र एक टीम का नाम है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें दसवें क्वेश्चन की, तो ये क्वेश्चन है हमारा, प्रसिद्ध फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप 2022 किसने जीता? क्वेश्चन क्या है हमारा दोस्तों, प्रसिद्ध फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप 2022 किसने जीता दोस्तों? तो इस डूरंड कप को जीता है दोस्तों बेंगलुरु एफसी ने जीता है दोस्तों। ठीक है, किसने जीता है? बेंगलुरु एफसी ने जीता है। ठीक, और ये डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? ये फुटबॉल से संबंधित है। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूपी टीजीटी में ये क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, अक्सर कई क्वेश्चंस में पूछ, कई पेपर्स में पूछ चुका है कि डूरंड कप किस खेल से संबंधित है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? फुटबॉल से संबंधित। हाल ही में आयोजित अंडर 17 फुटबॉल टूर्नामेंट के सुब्रतो कप के इकसठवें संस्करण को किसने जीता है दोस्तों? सुब्रतो कप से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पुटअप हो सकते हैं दोस्तों। इसको जीता है किसने? इसको जीता है नागालैंड ने जीता है दोस्तों। किसने जीता है? नागालैंड ने। अंडर 17 जो फुटबॉल टूर्नामेंट हुआ था सुब्रतो कप का, वो किसने जीता? नागालैंड ने। और बात करें अगर अंडर 14 सुब्रतो कप की, तो उसको मणिपुर ने जीता है दोस्तों। महिला वर्ग में अगर सुब्रतो कप की बात करें तो उसको झारखंड ने जीता है दोस्तों। ठीक है, यहाँ से भी क्वेश्चन पुटअप हो सकता है कि अंडर 14 सुब्रतो कप किसने जीता और महिला सुब्रतो कप किसने जीता, तो वो मणिपुर और झारखंड की बात यहाँ पर आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, और अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हाल ही में आयोजित हॉकी विश्व कप को किसने जीता? ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है कि अभी हाल ही में हॉकी विश्व कप आयोजित किया था ना, तो इसको जीता दोस्तों जर्मनी ने। किसने जीता है? जर्मनी ने जीता है दोस्तों इसको। जो भी हॉकी विश्व कप हुआ था उसको जर्मनी ने जीता है। और इसकी बात करें संस्करण की तो ये पंद्रहवां संस्करण था। कहाँ पर हुआ? तो भुवनेश्वर ओडिशा में हुआ था। और जर्मनी की राजधानी तो ये जीके से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो बर्लिन है। और जर्मनी की मुद्रा की बात करें तो यूरो है। जर्मनी के चांसलर की बात करें तो ओलाफ स्कोल्ज हैं। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हॉकी विश्व कप इस बार जो हाल ही में हुआ उसको किसने जीता था? उसको जर्मनी ने जीता है दोस्तों। ठीक है, और पंद्रहवां संस्करण था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो हाल ही में अवनीश थोपन्नी ने बैडमिंटन एशिया जूनियर चैंपियनशिप में अंडर 15 वर्ग में कौन सा पदक जीता? ठीक है, किसने? अनीश थोपन्नी ने जो बैडमिंटन के अंडर 15 वर्ग चैंपियनशिप हुई थी उसमें कौन सा पदक जीता है? तो उसमें दोस्तों जीता इन्होंने रजत पदक जीता इन्होंने। ठीक है, जो अनीश थोपन्नी थे इन्होंने कौन सा पदक जीता? रजत पदक जीता। और ये किस खेल से संबंधित है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है, बैडमिंटन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हुए फीफा वर्ल्ड कप 2022 किस टीम ने जीता? सभी को पता है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप लोग देखते भी होंगे फुटबॉल। तो इसको किसने जीता है? इसको अर्जेंटीना ने जीता है। इस बार जो हाल ही में 2022 में फीफा वर्ल्ड कप हुए उसको कौन सी टीम ने जीता? उसको अर्जेंटीना ने जीता है दोस्तों। ठीक है, और फीफा वर्ल्ड कप से क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, इसका फुल फॉर्म भी पूछ लेता है कभी कभी। तो किस देश ने तीसरे नेत्रहीन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 का खिताब जीता है? ऐसा कौन सा देश है जिसने तीसरे नेत्रहीन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप बाईस का खिताब जीता दोस्तों? तो वो हमारा इंडिया है दोस्तों। ठीक है, इंडिया ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो कि जो आँख से अंधे होते हैं उनके लिए होता है, तो वो भारत ने जीता। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वीवो प्रो कबड्डी लीग 2022 का नौवां सीज़न किस टीम ने जीता? जो नौवां सीज़न 2022 में कौन सा सीज़न हुआ था? नौवां सीज़न हुआ था, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, तो इसको जीता था दोस्तों जयपुर पिंक पैंथर्स ने जीता था। किसने जीता था? जयपुर पिंक पैंथर्स ने जीता था। ठीक है दोस्तों, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से पुटअप हो सकता है। और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की अगर इसकी हम बात करें तो जयपुर पिंक पैंथर्स ने प्रो कबड्डी लीग का नौवां सीज़न जीता। वही जो मैंने अभी बताया कि ये कौन सा सीज़न था 2022 में, ये नौवां सीज़न था, उसको किसने जीता? जयपुर पिंक पैंथर्स ने। हाल ही में चौदहवीं बार स्पेनिश सुपर कप 2023 किसने जीता? जो स्पेनिश सुपर कप 2023 हुआ है उसको किसने जीता है दोस्तों? तो उसको जीता है हमारे बार्सिलोना ने जीता है दोस्तों। किसने जीता? बार्सिलोना। और ध्यान रखना है फुटबॉल से रिलेटेड है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने हाल ही में मलेशिया ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता? जो मलेशिया ओपन 2023 में पुरुष का खिताब था उसको किसने जीता दोस्तों? तो उसकी बात करें तो उसको जीता है विक्टर एक्सेल्सन ने। किसने जीता? विक्टर एक्सेल्सन ने जीता है दोस्तों, ठीक है। जो हाल ही में मलेशिया ओपन 2023 हुआ पुरुष का एकल खिताब सिंगल्स, उसको विक्टर एक्सेल्सन ने जीता है, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने हाल ही में national sports club of India snooker open crown 2023 जीता? ठीक है, जो national club of India snooker open crown 2023 हुआ उसको किसने जीता? तो उसको जीता है दोस्तों लक्ष्मण रावत ने जीता है। किसने? लक्ष्मण रावत जो कि भारत के हैं, उन्होंने हाल ही में national sports club of India snooker open crown 2023 का खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कौन सा देश हाल ही में फिडे वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 की मेज़बानी करेगा? ये फिडे से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है, पूछ सकता है फिडे किससे रिलेटेड फेडरेशन है, तो दोस्तों ध्यान रखना है चेस से रिलेटेड है, ठीक है। और इसको जीता किसने? तो इसको कजाकि कजाकिस्तान ने जीता। जो अभी हाल ही में फिडे की वर्ल्ड चैंपियनशिप हुई ना 2023 को, उसको कजाकित कजाकिस्तान ने जीता। और अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट में जाओ तो जो फिडे एक फेडरेशन है ना, इसका फुल फॉर्म की अगर हम बात करें तो इसका जो फुल फॉर्म होगा वो होगा इंटरनेशनल चेस फेडरेशन। क्या होगा? इंटरनेशनल चेस फेडरेशन। इसीलिए पूछ सकता है कि फिडे जो संस्था है, फेडरेशन है, वो किस गेम से रिलेटेड है, तो चेस से रिलेटेड है, ठीक है। और अब अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में under 19 women's T twenty world cup किसने जीता? जो under 19 women's T twenty world cup हुआ अभी, उसको किसने जीता है दोस्तों? ठीक है, तो उसको जीता है हमारे इंडिया ने, ठीक है, भारत ने। जो महिला की अंडर 19 टी ट्वेंटी विश्व कप हुआ ना, उसको महिला जो भारत ने जीता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किसने पहली राष्ट्रीय बीच सॉकर चैंपियनशिप 2023 जीती है ना दोस्तों? जो बीच में सॉकर चैंपियनशिप 2023 हुई उसको किसने जीता? उसको जीता है केरल ने दोस्तों, ठीक है। किसने जीता? केरल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय गोल्फर ने हाल ही में केन्या लेडीज़ ओपन खिताब 2023 जीता है? केन्या लेडीज़ ओपन खिताब 2023 की अगर बात करें किसने जीता? अदिति अशोक ने जीता। किसने? अदिति अशोक ने जीता, ठीक है, अदिति अशोक ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की अगर बात करें तो जीके से रिलेटेड जो पॉइंट है वो क्या है, जैसे केन्या की राजधानी क्या है, तो वो है क्या, नैरोबी है, है ना। नैरोबी क्या है, केन्या की राजधानी है। केन्या की अगर मुद्रा की बात करें तो शिलिंग है, ठीक। शिलिंग किसकी मुद्रा है, केन्या की है। नैरोबी किसकी राजधानी है, केन्या की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में 2023 अर्जेंटीना ओपन खिताब किसने जीता? यानी कि जो टेनिस का अर्जेंटीना ओपन खिताब होता है उसको किसने जीता दोस्तों? तो उसको जीता है कार्लोस अल्कराज ने जीता। किसने? कार्लोस अल्कराज ने, जो अर्जेंटीना ओपन खिताब कार्लोस अल्कराज ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, रुद्रांश पाटिल ने हाल ही में आईएसएसएफ विश्व कप 2023 में 10 मीटर एयर राइफल में कौन सा पदक जीता है दोस्तों? एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि भारत का खिलाड़ी है, इसने जीता है स्वर्ण पदक, गोल्ड मेडल जीता है इस प्रतियोगिता में हमारे भारत के रुद्राक्ष पाटिल ने, ठीक है। जो भी इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन है उसमें जो हुआ था शूटिंग का 10 मीटर में, उसको इन्होंने जीता। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो ऐसी ही शानदार वीडियोस पाने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।